Ram Ki Shakti Puja महाकवि निराला जी की सबसे उत्कृष्ट रचना है। इसमें राम रावण के युद्ध का वर्णन किया गया है, जिसमें रावण का साथ स्वयं महाशक्ति दे रही हैं, जिससे रावण पर विजय पाना असंभव प्रतीत हो रहा है। युद्ध अनिर्णायक हो रहा था, जिससे राम रावण की विजय होते देख विहल होने लगे और सीता की चिंता करने लगे कि रावण से सीता को कैसे मुक्त कराया जाए। ऐसे में जामवंत सुझाव देते हैं कि आप भी महाशक्ति की उपासना करें। वो मां है, उनकी उपासना करने से आपकी विजय निश्चित होगी। ये सुनकर भगवान राम के चेहरे पर नवचेतना जाग उठती है और वो भक्त हनुमान को 108 नील कमल लाने के लिए भेजते हैं। और मां की इस आराधना के दौरान मां शक्ति किस तरह उनकी परीक्षा लेती है, आइए सुनते हैं। निराला जी की ये अद्भुत एवं उत्कृष्ट रचना। रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर रह गया राम रावण का अपराजेय समर। आज का तीक्ष्ण शरविद्रत क्षिप्र कर वेग प्रखर शतशील संवरणशील नील नवगर्जित स्वर। प्रतिपल परिवर्तित व्यूह भेद कौशल समूह राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हूह। विच्छुरित वन्य राजीव नयन हत लक्ष्य बाण लोहित लोचन रावण मदमोचन महीयान राघव लाघव रावण वारण गत युग्म प्रहर उद्धत लंकापति मर्दित कपिदल बल विस्तर। अनिमेष राम विश्वजित दिव्य शरभंग भाव विद्वांग बद्ध को दंड मुष्ट खर रुधिर स्राव रावण प्रहार दुर्वार विकल वानर दल बल मूर्छित सुग्रीवा गंध भीषण गवाक्ष गयनल। वारित सौमित्र भल्लपति अगणित मल्ल रोध गर्जित प्रलयाब्धि क्षुब्ध हनुमत केवल प्रबोध उद्धीरित वन्नी भीम पर्वत कपि चतुः प्रहर जानकी भीर उर आशा भर रावण संवर लौटे युग दल राक्षस पद तल पृथ्वी टलमल बिंद महोल्लास से बार बार आकाश विकल। वानर वाहिनी खिन्न लख निजपति चरण चिन्ह चल रही शिविर की ओर स्थविर दल जो विभिन्न। प्रशमित है वातावरण नमी मुख सांध कमल लक्ष्मण चिंता पल पीछे वानर वीर सकल। रघुनायक आगे अवनी पर नवनीत चरण स्थल धनुगुण है कटी बंद स्त्रस्त तूणीर धरण। दृढ़जटा मुकुट हो विपर्यस्त प्रतिलट से खुल फैला पृष्ठ पर बाहुओं पर वक्ष पर विपुल। उतरा ज्यों दुर्गम पर्वत पर नैशांधकार चमकती दूर ताराएं ज्यों हो कहीं पार। आए सब शिविर सानु पर पर्वत के मंथर सुग्रीव विभीषण जामवान आदिक वानर।
सेनापति दल विशेष के अंगद हनुमान नल नील गवाक्ष प्रात के रण का समाधान करने के लिए फेर वानर दल आश्रय स्थल बैठे रघुकुल मणिश्वेता शिला पर निर्मल जल। ले आए कर पद क्षालनार्थ पटु हनुमान अन्य वीर रस के गए तीर संध्या विधान वंदना ईश की करने को लौटे सत्वर सब घेर राम को बैठे आज्ञा को तत्पर। पीछे लक्ष्मण सामने विभीषण भल्ल धीर सुग्रीव प्रांत पर पाद पद्म के महावीर यूथपति अन्य जो यथा स्थान हो निर्निमेष देखते राम का जित सरोज मुख श्याम देश। है अमानिशा उगलता गगन घन अंधकार खो रहा दिशा का ज्ञान स्तब्ध है पवन चार। अप्रतिहत गरज रहा पीछे अंबुधि विशाल भूधर ज्यों ध्यान मग्न केवल जलती मशाल। स्थिर राघवेंद्र को हिला रहा फिर फिर संशय रह रह उठता जग जीवन में रावण जय भय। जो नहीं हुआ आज तक हृदय रिपु दम शांत एक भी अयुत लक्ष्य में रहा जो दुराक्रांत। कल लड़ने को हो रहा विकल वो बार बार असमर्थ मानता मन उद्यत हो हार हार। ऐसे क्षण अंधकार घन में जैसे विद्युत जागी पृथ्वी तनिया कुमारिका छवि अच्युत। देखते हुए निष्पलक याद आया उपवन विदेह का प्रथम स्नेह का लतांतराल मिलन। नयनों का नयनों से गोपन प्रिय संभाषण पलकों का नव पलकों पर प्रश्मोत्थान पतन। कांपते हुए किसलय झरते पराग समुदय गाते खग नव जीवन परिचय तरु मलय वलय। ज्योति प्रपात स्वर्गीय ज्ञात छवि प्रथम सुई जानकी नयन कमनीय प्रथम कंपन तुरीय। सिहरा तन क्षण भर भूला मन लहरा समस्त हर धनुर्भंग को पुनर्वार ज्यों उठा हस्त फूटी स्मृत सीता ध्यान लीन राम के अधर। फिर विश्व विजय भावना हृदय में आई भर वे आए याद दिव्य शर अगणित मंत्रपूत फड़का पर नभ को उड़े सकल ज्यों देवदूत। देखते राम जल रहे शलभ ज्यों रजनी चर ताड़का सुबाहु विराध शिरस्त्रय दूषण स्वर। फिर देखी भीमा मूर्ति आज रण देखी जो आच्छादित किए हुए समुख समग्र नभ को। ज्योतिर्मय अस्त्र सकल बुझ बुझ कर हुए क्षीण पा महानिलय उस तन में क्षण में हुए लीन। लक्षंका कुल हो गए अतुल बल शेष नयन खिंच गए हगों में सीता के राममय नयन। फिर सुना हंस रहा अट्टा हस रावण खलमल भावित नयनों से सजल गिरे दो मुक्तादल। बैठे मारुति देख राम चरणारविंद युग आस्त नास्त के एक रूप गुणगण अनिंद। साधना मध्य भी साम वाम कर दक्षिण कर तल पर वाम चरण कपिवर गदगद। पा सत्य सच्चिदानंद रूप विश्राम धाम जपते सबक्त अजपा विभक्त हो राम नाम। युग चरणों पर आ पड़े अस्तुवे अश्रु युगल देखा कपिने चमके नभ में ज्यों तारा दल। ये नहीं चरण राम के बने श्यामा के शुभ सो होते मध्य में हीरक युग या दो कौस्तुभ। टूटा वो तार ध्यान का स्थिर मन हुआ विकल संदिग्ध भाव की उठी दृष्टि देखा अविकल। बैठे हुए वही कमल लोचन पर सजल नयन व्याकुल व्याकुल कुछ चिर प्रफुल्ल मुख निश्चेतन। ये अश्रु राम के आते ही मन में विचार उद्देल हो उठा शक्त खेल सागर अपार। हो शसित पवन उनचास पिता पक्ष से तुमुल एकत्र वक्ष पर बहा वाष्प को उड़ा अतुल शग घूर्णावर्त तरंग भंग उठते पहाड़ जल राशि राशि जल पर चढ़ता खाता पछाड़।
तोड़ता बंद प्रतिसंद धरा हो स्फीत वक्ष दिग्विजय अर्थ प्रतिपल समर्थ बढ़ता समक्ष शतवायु वेग बल डुबा अतल में देश भाव जल राशि विपुल मत मिला अनिल में महाराव वज्रांग तेज घन बना पवन को महाकाश पहुँचा एकादश रुद्र क्षुब्ध कर अट्टहास। रावण महिमा श्यामा विभावरी अंधकार ये रुद्र राम पूजन प्रताप तेजह प्रसार। उस ओर शक्ति शिव की जो दश स्कंद पूजित, इस ओर रुद्र वंदन जो रघुनंदन कूजित। करने को ग्रस्त समस्त व्योम कपि बड़ा अटल। लख महानाश शिव अचल हुए क्षण भर चंचल। श्यामा के पद तल भार धरण हर मंद्र स्वर। बोले समरो देवी निज तेज नहीं वानर, ये नहीं हुआ श्रृंगार युग्मगत महावीर। अर्चना राम की मूर्तिमान अक्षय शरीर। चिरब्रह्मचर रत ये एकादश रुद्र धन्य मर्यादा पुरुषोत्तम के सर्वोत्तम अनन्य लीला सहचर दिव्य भावधर इन पर प्रहार करने पर होगी देवी तुम्हारी विषम हार। विद्या का ले आश्रय इस मन को दो प्रबोध झुक जाएगा कपि निश्चय होगा दूर रोध। कह हुए मौन शिवा पवन तनय में भर विस्मय सहसा नभ में अंजना रूप का हुआ अदय। बोली माता तुमने रवि को जब लिया निगल तब नहीं बोध था तुम्हें रहे बालक केवल। ये वही भाव कर रहा तुम्हें व्याकुल रह रहे, ये लज्जा की है बात कि माँ रहती सहस ये महाकाश है जहाँ वास शिव का निर्मल, पूजते जिन्हें श्री राम उसे ग्रसने को चल क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ सोचो मन में। क्या दी आज्ञा ऐसी कुछ श्री रघुनंदन ने? तुम सेवक हो छोड़कर धर्म कर रहे कार, क्या असंभाव्य हो ये राघव के लिए धार। कपि हुए नम्र क्षण में माता छवि हुई लीन, उतरे धीरे धीरे गह प्रभु पद हुए दिन। राम का विषन्नानंद देखते हुए कुछ क्षण। हे सखा विभीषण बोले आज प्रसन्न वदन, वो नहीं देख कर जिसे समग्र वीर वानर भल्लूक विगम श्रम हो पाते जीवन निर्जर। रघुवीर तीर सब वही तूड़ में है रक्षित है, वही वक्ष रण कुशल हस्त बल वही अमित है, वही सुमित्रानंद मेघनाथ जित रण है, वही बल्लपतिवान रेंद्र सुग्रीव प्रमन। तारा कुमार भी वही महाबल श्वेत धीर अप्रतिभट वही है एक अर्बुद सम महावीर है, वही दक्ष सेना नायक है वही सम। फिर कैसे असमय हुआ उदय ये भाव प्रहर। रघुकुल गौरव लघु हुए जा रहे तुम इस क्षण, तुम फेर रहे हो पीठ हो रहा जब जय रण। कितना श्रम हुआ व्यर्थ आया जब मिलन समय, तुम खींच रहे हो हस्त जानकी से निर्दय। रावण रावण लंपट खल कलमश गताचार, जिसने हित कहते किया मुझे पाद प्रहार। बैठा उपवन में देगा दुख सीता को फिर। कहता रण की जय कथा पारिषद दल से घिर। सुनता वसंत में उपवन में कल कूजित पिक, मैं बना किंतु लंका पति धिक रावण धिक धिक। सब सभा रही निस्तब्ध राम के स्तमित नयन, छोड़ते हुए शीतल प्रकाश देखते विमन। जैसे ओजस्वी शब्दों का जो था प्रहार, उससे ना इन्हें कुछ चाव ना हो कोई दुराव।
ज्यों होवे शब्द मात्र मैत्री की समनुरक्ति, पर जहां गहन भाव के ग्रहण की नहीं शक्ति। कुछ क्षण तक रहकर मौन सहज निज कोमर स्वर बोले, रघुमणि मित्रवर विजय होगी ना समर। ये नहीं रहा नर वानर का राक्षस रण, उतरी पा महाशक्ति रावण से आमंत्रण। अन्याय जिधर है शक्ति उधर कहते छल छल, हो गए नयन कुछ बूंद पुनः ढल के दर्जल। रुक गया कंठ चमका लक्ष्मण तेज प्रचंड, धस गया धरा में कपि गए युग पद मसक दंड। स्थिर जामवान समझते हुए ज्यों सकल भाव, व्याकुल सुग्रीव हुआ और में ज्यों विषम घाव। निश्चित सा करते हुए विभीषण कार्यक्रम, मौन में रहा हो स्पंदित वातावरण विषम। निज सहज रूप में संयत हो जानकी प्राण बोले, आया ना समझ में ये दैवी विधान। रावण अर्धमरत भी अपना मैं हुआ अपर, ये रहा शक्ति का खेल समर शंकर शंकर। करता मैं योजित बार बार शर निकर निशित, हो सकती जिनसे ये संस्कृति संपूर्ण विजित। जो तेजह पुंज सृष्टि की रक्षा का विचार है, जिनमें निहित पतन घातक संस्कृति अपार। शतशुद्धि बोध सूक्ष्माति सूक्ष्म मन का विवेक, जिनमें है क्षात्र धर्म का धृत पूर्णाभिषेक। जो हुए प्रजापतियों से संयम से रक्षित, वे शर हो गए आज रण में श्री हथ खंडित। देखा है महाशक्ति रावण को लिए अंक लांछन को ले जैसे शशांक नभ में अशंक। हत मंत्रपूत शर संव्रत करती बार बार, निष्फल होते लक्ष पर क्षिप्रवार परवार। विचलित लख कपिदल क्रुद्ध युद्ध को मैं ज्यो ज्यो झक झक झलकती वन्य पामा के हग त्यों त्यों। पश्चात देखने लगी मुझे बंद गए हस्त, फिर खिंचा न धनु मुक्त ज्यो बंधा मैं हुआ त्रस्त। कह हुए भानुकुल भूषण वहां मौन क्षण भर, बोले विश्वस्त कंठ से जामवान रघुवर। विचलित होने का नहीं देखता मैं कारण, हे पुरुष सिंह तुम भी ये शक्ति करो धारण। आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राणों पर। रावण अशुद्ध होकर भी यदि कर सका त्रस्त, तो निश्चय तुम हो सिद्ध करो उसे ध्वस्त। शक्ति की करो मौलिक कल्पना करो पूजन, छोड़ दो समर जब तक ना सिद्ध हो रघुनंदन। तब तक लक्ष्मण है महावाहिनी के नायक, मध्य भाग में अंगद दक्षिण श्वेत सहायक। मैं भल्ल सैन है वाम पार्श्व में हनुमान, नल नील और छोटे कपिगण उनके प्रधान। सुग्रीव विभीषण अन्य यूथपति यथा समय आएंगे रक्षा हेतु जहां भी होगा अक्षय। खिल गई सभा उत्तम निश्चय यह भल्लनाथ, कह दिया वृद्ध को मान राम ने झुका माथ। हो गए ध्यान में लीन पुनः करते विचार, देखते सकल तन पुलकित होता बार बार। कुछ समय अनंतर इंदीवर निंदित लोचन खुल गए, रहा निष्पलक भाव में मज्जित मन। बोले आवेग रहित स्वर से विश्वास स्थित, माता दशभुजा विश्व ज्योति मैं हूँ आश्रित। हो विद्ध शक्ति से है खल महिषासुर मर्दित, जनरंजन चरण कमल तल धन सिंह गर्जित। ये ये मेरा प्रतीक माता समझा इंगित, मैं सिंह इसी भाव से करूंगा अभिनंदित। कुछ समय स्तब्ध हो रहे राम छवि में निमग्न, फिर खोले पलक कमल ज्योतिर्दल ध्यान लग्न है। देख रहे मंत्री सेनापति वीरासन, बैठे उमड़ते हुए राघव का स्मित आनन। बोले भावस्त चंद्रमुख निदित रामचंद्र प्राणों में पावन कंपन भर स्वर मेघ मंद्र। देखो बंधुवर सामने स्थित जो यह भूधर, शोभित शत हरित गुल्म तृण से श्यामल सुंदर। पार्वती कल्पना है इसकी मकरंद बिंदु, गरजता चरण प्रांत पर सिंह वो नहीं सिंधु। दश दिक समस्त है हस्त और देखो ऊपर, अंबर में हुए दिगंबर अर्चित शशि शेखर। लख महाभाव मंगल पद तल धस रहा गर्व, मानव के मन का असुर मंद हो रहा खर्व। फिर मधुर दृष्टि से प्रिय कपि को खींचते हुए, बोले प्रियतर स्वर से अंतर सींचते हुए, चाहिए हमें एक सौ आठ कपि इंदीवर, कम से कम अधिक और हूँ अधिक और सुंदर। जाओ देवी दह ऊषः काल होते सतवर, तोड़ो लाओ वे कमल लौट कर लड़ो समर। अवगत हो जामवान से पथ दूरत्व स्थान, प्रभुपद रज सिर धर चले हर्ष पर हनुमान। राघव ने विदा किया सबको जानकर समय, सब चले सदैव राम की सोचते हुए विजय। जिस तरह से रात का अंधकार खत्म होता है और सुबह की लालिमा दिखाई पड़ती है, वही तेज भगवान श्री राम के चेहरे पर नजर आता है और श्री राम की आंखों में विश्वास नजर आने लगता है। प्रभु श्री राम मां की आराधना में लीन हो जाते हैं, लेकिन इसी पूजा के बीच मां दुर्गा उनकी परीक्षा लेती हैं। क्या है वो परीक्षा, आइए आपको सुनाते हैं। निश हुई विगता नभ के ललाट पर प्रथम किरण, फूटी रघुनंदन के हृ महिमा ज्योति हिरण। है नहीं शरासन आज हस्त तूड़ीर स्कंद, वो नहीं सोहता निवड़ जटा दृढ़ मुकुट बंध। सुन पड़ता सिंहनाद रण कोलाहल अपार, उमड़ता नहीं मन स्तब्ध सुधी है ध्यान धार। पूजोपरांत जपते दुर्गा दश भुजा नाम, मन करते हुए मन नामों के गुणग्राम। बीता वो दिवस हुआ मन स्थिर ईष्ट के चरण, गहन से गहनतर होने लगा समाराधन। क्रम क्रम से हुए पार राघव के पंच दिवस। चक्र से चक्र मन चढ़ता गया ऊर्ध्व निर्लस, कर जप पूरा कर एक चढ़ाते इंदीवर। निज पुरुष चरण इस भ्रांति रहे हैं पूरा कर, चढ़ षष्ठ दिवस आज्ञा पर हुआ समाहित मन। प्रति जप से खिंचखिच होने लगा महाकर्षण, संचित त्रिकुटी पर ध्यान द्विदल देवी पद पर। जब के स्वर लगा कांपने थर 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 अंबर, दो दिन निष्पंद एक आसन पर रहे राम, अर्पित करते इंदीवर जपते हुए नाम। आठवां दिवस मन ध्यान युक्त चढ़ता ऊपर कर गया अतिक्रम ब्रह्मा हरिशंकर का स्तर। हो गया विचित ब्रह्मांड पूर्ण देवता स्तब्ध, हो गए दग्ध जीवन के तप के समारब्ध। रह गया एक इंदीवर मन देखता पार, प्राया करने को हुआ दुर्ग जो सहस्त्रार। द्विपहर रात्रि साकार हुई दुर्गा छिपकर, हंस उठा ले गई पूजा का प्रिय इंदीवर। ये अंतिम जप ध्यान में देखते चरण युगल, राम ने बढ़ाया कर लेने को नील कमल। कुछ लगा ना हाथ हुआ सहसा स्थिर मन चंचल, ध्यान की भूमि से उतरे खोले पलक विमल। देखा वो रिक्त स्थान ये जप का पूर्ण समय, आसन छोड़ना असिद्ध भर गए नयन उदय।
जब मां दुर्गा प्रभु श्री राम की परीक्षा लेने के लिए कमल के एक पुष्प को छुपा देती हैं और प्रभु श्री राम कमल के अंतिम पुष्प को हाथों में लेने की कोशिश करते हैं, प्रभु के हाथ में कुछ नहीं आता। वैसे ही श्री राम चिंतन में पड़ जाते हैं कि अब मां की आराधना कैसे पूर्ण होगी। तभी उन्हें ध्यान आता है कि शिशु अवस्था में उनकी मां उनको राजीव नयन कहकर पुकारती थीं। बस फिर क्या था, उनके चेहरे पर पुनः तेज नजर आने लगता है और वो मां शक्ति स्वरूपा दुर्गा को अपने कमल नयन भेंट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और जैसे ही प्रभु श्री राम बाण उठाकर अपने नयन भेंट करने के लिए तैयार होते हैं, वैसे ही महाशक्ति प्रकट होती हैं और साधु साधु कहकर प्रभु श्री राम के हाथों को थाम लेती हैं और कहती हैं कि हे राम, तुम्हारी विजय होगी। और ये कहते कहते मां शक्ति के रूप में प्रभु श्री राम के वदन में समा जाती हैं। धिक जीवन को पाता ही आया विरोध, थिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध। जानकी हाय उद्धार प्रिया का ना हो सका, वो एक और मन रहा राम का जो ना थका। जो नहीं जानता then नहीं जानता विनय, कर गया भेद वो माया वर्ण प्राप्त कर जाए। बुद्धि के दुर्ग पहुंचा विद्युत गति हत चेतन, राम में जगी स्मृति हुए सजग पा भाव प्रमन। ये है उपाय कह उठे राम ज्यो मंदित घन, कहती थी माता मुझे सदा राजीव नयन। दो नील कमल हैं शेष अभी ये पुष्चरण, पूरा करता हूं देकर माता एक नयन। कहकर देखा तूणीर ब्रह्मशर रहा झलक, ले लिया हस्त लक लक करता वो महाफलक। ले अस्त्र वाम कर दक्षिण कर दक्षिण लोचन, ले अर्पित करने को उद्यत हो गए सुमन। जिस क्षण बंध गया बेदनों को हिग दृढ़ निश्चय, कांपा ब्रह्मांड हुआ देवी का त्वरित उदय। साधु साधु साधक धीर धर्मधन धन्य राम, कह लिया भगवती ने राघव का हस्त थाम। देखा राम ने सामने श्री दुर्गा भास्वर, वाम पद असुर स्कंद पर रहा दक्षिण हरि पर। ज्योतिर्मय रूप हस्त दश विविध अस्त्र सज्जित, मंद स्मित मुख लख हुई विश्व की श्री लज्जित। है दक्षिण में लक्ष्मी सरस्वती वाम भाग, दक्षिण गणेश कार्तिक बाएं रणरंग राग। मस्तक पर शंकर पद पद्मों पर श्रद्धा भर, श्री राघव हुए प्रणत मंद स्वर वंदन कर। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, कह महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन।